हेलो एवरीवान और वल्कम बैक तो गेमिंग साइड और गाइस कैसे आप सब लोग फार्मिंग सिमिलेटर 23 के एक और गेम प्ले में आप सब का वेलकम है गाइस आज के इस गेम प्ले में मेरा वैसे इनिशली प्लैन नहीं था इस टाइम पे रिकॉर्डिंग करने का बढ़त जो है वो कमिंट कर रहे थे आइम सोरी अभी मुझे उनका जो है वो नाम नहीं याद आ रहा सो उन्होंने का था कि जी मैं क्रॉप्स जो है वो सीजन के अकॉर्डिंग क्यों नहीं प्लांट करता ठीक है क्योंकि आप लोगों को पता ही है कि फार्मिंग सिमिलेटर 23 में इकानुमी भी से अउर हो और भी किज़ें हैं विज्डम होते हैं ठीक है बोई य announced के उ पर वजा नंता कि तो मैं उसको हर्वेस्ट करके जून में सेल कर दूँ तो जून के बाद भी जो है वो समझ आती है कि स्टॉक पाइल कर लूँगा लेकिन एपरिल के मंत में सोई बीन प्लांट करने का क्या लोजिक बनता तो वे बेसिकली वो कहना यह चाहरे थे के अपरिल के मंत में अगर मैं एकॉनमी ना यह कोई नहीं चीज नहीं ठीक है और अभी यह तो यहां पर दिखा रहे हैं कि जलाई में इसकी इस पर प्राइस आयोगी तेमेट जाने का इमकान है तो रिस्क ले लेते हैं गाइस लेट सी कि क्या बनता है एक मंत और जो हम यहां पर स्किप कर देते हैं और ज्यादा सो ज्यादा क्या ही हो जाएगा अच्छा जा इस देखो जो प्राइस ट्य reden ना वह कुई नियू चीज नहीं है जब हम प्राइन गेम केले थे जैसे फॉर एक्जांपल फार्मिग सिमिलेटर 20 बह बहुँआ है इयर्टी तो वह जब हम वह वाली गेम केले थे तो उसमें हमें तो बिलकुल आईडिया नहीं होता था कि कौन सी प्राइस क्रॉप की जब का प्राइस जब हाई होने वाली है तो प्राइस फ्लक्टूइशन यह कुई नहीं चीज नहीं है अब फरक सिर्फ यह है कि अब हमें एक विज्वल जो हो नजर आ होता है कि इस मन्थ में प्राइस जब इस होगी इस मन्थ में ज culturally होगी लेकिन प्राइस लक्टूइट तो नौर्थ के उपर फिलाल जो है वो प्राइस हाई चल रही है तो हम नौर्थ के उपर सेल कर देते हैं एनिवेज तो शाहिद यह मतलब कहना मुझे थोड़ी से सोरी गाइस यहां पर कन्फीजन हो गया यह ऐसे काम नहीं करता था एनिवेज सो इसके उपर मैं बात में आता हूं तो गाइस देखो जो प्राइस फ्लेक्शिशन वो कोई नहीं चीज नहीं है सो मेरा जो माइंड सेट है ना वह यह है कि अगर मैं अपना इस इस गेम में टाइम जो हो इन्वेस्ट कर रहा हूं ठीक है तो उसका आउटकम क्या रहा है अभ हो चुकी होगी बट वाट्स दी पॉइंट इन डूइंग डैट क्योंके वीड जो है वो उतनी प्रॉफिटेबल तो नहीं होगी ना जितनी सोईबीन होगी तो आई सी इट एज के अगर मैं एक लेट्स पॉस थर्टी मिनट गेम में टाइम स्पेंड करता हूं या इन्वे लोग देती है पर्टिकलर ली इस टाइम के उपर क्योंके अभी हम लोग जो है वो ग्राइंडिंग के फेज में डैट डेजन्ट मीन के मैं जो है वो मुतलिफ चीजन ट्राय नहीं करना चाहता है इस गेम है या मुझे यह गेम जैवाइजा जाब लगती है नहीं ऐसा नही है मैं शी को ही जो हो अगेन ए एंदगेन अटेम्ट करऊंगा उसी को ही जो यूज करोंगं और उसी के ऑकॉर्डिंग्स ही मैं यहाँ पर इस यह में कुछ नहीं के बजाए इसके के हम लोग जो है वो कुछ निव चीजने ट्राइआउट करें निव कंबिनेशन अटेम्ट करें और फिर हम फैनेंशली बिस काबल होंगे कि अगर हम कोई मिस्टेक कर लेते हैं सो हम उससे करेंड यहां सब्सक्राइब अब इस पॉइंट मैंने अब भी रिसेंट्ली जैव हो फिच किया ऐस एंड्रोइड से आई एस की उपर सु मैं आरेडी ज्याव स्ट्रगल कर रहा हूं और जैसे अभी मैं स्ट्रेक्टर को चन्रोल करने में स्ट्रगल कर रहा था सु मैं आप ल तो इसका जो वह एक मोमेंटम जो बना हुआ है वह ज्यादा डिस्टरब ना अब थोड़ा बहुत तो डैफिनिटली इंपक्ट आया है हम उस पॉइंट पे नहीं है लेकिन मैं बहुत ज्यादा भी जो है वह नहीं इन्वेस्ट करना जाता था इस गेम में फिर गेम खेलें का जो टोटल मकसद है वोगी खतम हो जाता है सो यहां पे लास्ट गेम प्ले में मेरे पास चार लाग खसी हजार सम्थिंग थे और आप सोच रहे होगे के भी इतने पैसे कहां किये सो डेफिनेटली नौ मैंने कोई फील्ड वगेरा जो परचेज नहीं किया है और नहीं मैंने कुछ इस तरह काula क्या क्या में ऐस्काम किया है यास मैंने एक क्या है आप आपिर एक लॉड़ीन आगई और इसके इलावा फिर विंड्रोवर आगे यह सारी चीजें जो मैंने बाय की हैं और अगें मक्सद इन चीजों को बाय करने का यही था कि हम लोग जो अगें शीप की तरफ जाएं क्योंके शीप जो काफी अच्छी कॉंटिटी में बूल जो प्रडियूस करती है और फिलहाल तो जयो मेरा प्लान है वो यहांपर कनोला टोन रखर सो में एक इस यहां अगर approved कर क्रोप से ठीक है जो नॉर्मल पैसा होता है वो तो होता है यह लेकिन अगर आप थोड़े टाइम में ज्यादा पैसा कमाना चाहते तो आपको जो है वो आज नहीं तो कल प्रडिक्शन की तरफा नहीं पड़ेगा क्योंकि असल प्रॉफिट ही उसमें है कि प्रॉफिट तो मैं भी इसलिए भी कोशिश कर्णा जदी से जो प्रडिक्शन शुरू हो सकती हैं उनको करूं और इजियाच प्रडिक्शन है कोई भी बन्दा जो वह गें में आते ही जिसको स्टार्ट कर सकता है वह ओई और ऑएल प्रडिक्शन ओपको आपको अपके पा वह बढुद करती रही और आप जो आप जो आपका जो है वह डबल सॉर्स ओंकम जो होता रहेगा तो आपकी एक्टीविटी भी बढ़ जाएगी मजीद आपकी इंगेजमेंट भी बढ़ जाएगी सो हर तरफ वारी नहीं आ रहे हैं सो यहां भी देख लिए हैं कि मजीद हमारे पास कितनी रह गया है होके मेरे खिया से 24,000 लीटर्स के राउंड बाउट इस ट्रेलर की जो कपैसिटी है और येस वी आर इंडिद मेकिंग अक्डू D my ए और अभी जो गई सिस्टम चल रहा है उसमें यहा族 मैने ओफ बड़े यहां पे मैंने टोन किया है आर जो डोछ चोटे वील्ड हैं मोहाँ पर चोटे यहां पर जो फिल्ड न ही प्लाइन ही प्लाइन पर मैं कनॉला प्लाइट कर देता हूं सो जितना भी वहां से कनॉला निकल के आए गा तो हम लोग जो यूज़ कर लेंगे यहां पर एक और टिपर जो और यह भर के हम बेच आते हैं और इसके बाद जो हम फिर भी भाइख कर लेंगे और बाकी चीज़ें भी और अगर हमारे पास पैसे हुए मजीद तो कोशिश करेंगे कि इस इतने बजट में अगर हमारे पास कोई निव फिल्ड पर चेस करने का आप्शन हुआ तो भी कर लेंगे यहां पर मैं इसको गाइज थोड़ा सा आटोमेट करना चाहता था बट देन हमारे पास एक मिन चलो मैं चेक कर लेता हो कि यह ग्रास रैडड़ीटर ह्रविस्ट रहीं ओक है अग्के सो गया पढ़ ग्रास रैड़्ट फिंछ होचुकािया है । इसका मतलब यह है कि मैं यह जोब करे रियेकर लेता हूं यह एर यह नौॉँड़ई हमने ओर यह कि और हमने यह कर लेता हूं और यह जो है वो स्टार्ट कर देते हैं and I hope okay blocked by an object पता नहीं किस चीज़ से ब्लॉक हो गया चलो इसको थोड़ा साइड कर लेते हैं यहां पर create job grain silo north और यह हम लोग जो है वो स्टार्ट कर देते हैं अब इना इसको कोई मसला बने ओके जी तो यह चल पड़ा है और यहां पर अभी हम क्या करते हैं सारा काम जाहिर है हमने एक ही गेंपले में एक ही काम थोड़ी ना करना है तो यहां पर मैं कर लेता हूं जब यह finish कर लेगा तो तब हम लोग जो है वो definitely और काम कर लेंगे कोई कि अबे या कुछ ज्यादा ही कंजेस्टिड जगा थी ओके जी यह डिसकनेक्ट होगा इनको गाइस मैं किसी चीज के साथ इसलिए कड़ा कर तो कि बात में ना यार यह बहुत तंक करते हैं अच्छा जी यहां पर अभी वह पड़ा हुआ है शॉप के उपर सुमिर को जाना के लिए कि कर लेते हैं ताकर टाइम बचे हमारा कुछ नगोज यह आप देख सकते हैं कि सारे के सारी तूल्स बढ़े हुए जो हमें चाहिए और इसको जो है वह यहां पर गए जम लोग कनेक्ट कर लेते हैं ठीक है यह थोड़ा सा अजीब लगता है सामने जब लगाओ और खासकर फोल्डिंग पजीशन में यह बड़ा जीब सा लगता है बट जब आप इसको यूज करता है तब बड़ा सिक लगता है यार यह एंड यह हैं वह पर दिसको बड़ा से अगर आप यूज करओगे तो हैलपः आप लोग नहीं हायर कर पाओगी दो मैंने तो बस है जब आप इसको से कनेक्ट कर लिए हैं एक्ट्रों व्रॉन्ट्च से मेरे खियाल सो थोड़ा सा हैवी हो जाते है इसको ऐसे इस तरह से कनेक्ट करने से बट इतना ज्यादा अंस्टेबल भी नहीं है कि ड्राइब भी नहों पाई और काफी ये ट्रैक्टर तो वैसे भी मलत के यार बड़ा जबदस्त है वाव तो यहां पे भी हम चलते हैं जी सिदा कभी कभी तो यार मैं सोचता हूं के कंट्रोलर यूज करी लूँ बड़ देन अगें गाइज कंट्रोलर के नहीं यार अपने मसले मसाइल है थोड़े से उसको एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस के साथ कनेक्ट करना होना तो बड़ा यार मसला बन जाता है इसका ओके इसका मतलब हैल पर पहुंच गया जी शौ करें और अगें गाइज यहां पर मैं यह जो चोटा फिल्ड है इसी के उपर मैंने जो हो ग्रास प्लांट किया है और रीजन यहां पर यह इस फिल्ड के उपर थोड़ा सा दूसरी मेशीन का काम करना थोड़ा सा मुश्किल है तो मैंने इसी को जो हो चूज किया है और यह यहां पर यहां पर ही लगा देता हूं कि वह थोड़ा सा स्टार्टिंग में क्लीन चला जाता है ओके फुड़ा समय तो इसने भी करीट करी दी है और अडिवेज मेरे से तो काफी ज्यादा यह जो यह वह बहतरी जा रहा है यहां पर भी दूसरे हलपर का स्टेटस चेक करते हैं यहां पर भी किसी ने कमेंट सेक्शन में बोला था कि यहां से वापस नहीं आएगा तो यह वहीं पर जाके जब अटक गया है और यह वापस नहीं है अट्रेक्टर वेरी सैड गेम में बहुत से गाइस मसले मिसाइल हैं जिनको जाइंट सोफ्ट्वर वालों को इमेजएटली फिक्स करना चाहिए एंड आइड डूंट थिंग के इतने जल्दी इसकी अपडेट आने वाले जिस जितने इस गेम में बसले मिसाइल हैं क्योंकि डैफिनेटली इतने प्रॉब्लम्स को जो हैना सॉल्व करने के कर दूंगा और फिर यहां पर लगा दूंगा तो वो कमस कम इसको ले तो जाएगा ना वापिस तो नहीं ले कि आएगा यह थोड़ा सा पता नहीं यह अभी क्या लोजिक के इस गेम का कि यहां पर यह लूपिंग में काम क्यों नहीं करता यह यह स्टेफिनेटली किसी ने तो को एकस्पेरिमेंट किया ही था पहले मुझे लगा कि शायद उसी के गेम में इशू आ रहा हुगा शायद मेरे गेम में इशू नहीं बट नो यह तो सभी के इशू आ रहे हैं ओके जी यहां पर फिर से लोड़ करते हैं सब्सक्राइब और इस बार थोड़ी सी कम ही अब यहां पर चेक कर लेते हैं हम साइलोज टोटली एमटी कर चुके हैं जी और अभी हम लोग यहां पर लगा देते हैं जोब करेट कर लेते हैं जी अभी यार क्रेट जोब डिलीवर टू दी नॉर्थ स्टार्ट जॉब वाव तारियां भी इस बात के लिए चलो फिर गाइस इसका मतलब यह कि ये मेरे को खुदी लेकर जाना पड़ेगा आज का गेंब ले फिर थोड़ा सा लंबा हो जाएगा वट क्या करें अबे अधियां असल में मेरे को ना वो गाड़ी बिल्कुल ही नजर नहीं आई टूपी होने थोड़ा सा मैं माइक मुझ के ज्यादा क्रीब किया हुआ है तो थोड़ा से यहां पे ना मैं स्क्रीम को एक साइड से देखूं तो थोड़ा फर मिलपके ना ब्लाइंड स्पॉड आर यहां पर के तो यहां पर नखर ही बहुत हैं हमको दिले जाते हैं और यह फाइनल टिपर जो है यह सेल आउट कर देते हैं तो यह मेरे खिया से आरांड बाउट नाइंटी थासन लिटर्स के आरांड बाउट हमने यह सेल की है स्वेबीन एंड आइगेस इट्स इट जो हो यह इतने पैसे मिलें तो यहां पर थोड़ा सा स्लो कर लेते हैं इतनी बड़ी टिपर 84,000 यहां चलो इस बार थोड़े से कम होंगे 80,000 लिटर्स के रांड बाउट हम पैसे लेके जा रहे हैं तो भई यह ना हो कि यहां पर कोई मस्ला ही आजाएं वाँ तो यह जी य हैं और इस ट्विपर को बेचने के बाला में पैसे जो मिलें वहां 78,000 745 डॉलर्स नॉट बैट अभी हम चलते हैं जी सीधा ऑईल मिल के उपर दो चीज़ें बेसिकली दो चीज़े मैंने पर्चेज करनी हैं एक ओल मिल और एक शीप फार्म तो मैं तब ही पर्चेज बल्क अभी कर लेते हैं गाइस बाई तो और उयल मिल और शीप फार्म दोनों मैंने बाई करनी थी तो दोनों चीज़ें हम आज ही कि गेम बेंपले में बाई कर लेता हैं और यह ट्रैक्टर काफी गंदा हो रहक है तो इसको अभी आये ही है इस दरब को तो दलभा ही लेते हैं औ यहां पर यह फिलहाल हम यहां पर ट्रक्टर अपना दुलवाते हैं चलो जी यह दूख चुका है और अब हम सीधा ओइलमेल पर चलते हैं और इसको करते हैं परचेज कहां से होगी यहां से होगी मेरे क्याल सीटेस ओके कितने किया यह एक्टी थाजन डॉलर्स तोपा अगर कई बिल्डिंग्स इसमें ना बहुत ही एक्सपेंसिव मरलब उनकी सेंस ही निकरीड करती फॉर एक्जेम्पल अगर मैं आपको एक एक्जेम्पल बताऊं तो काव फार्म मलब धाई लाग डॉलर्स का यार अब हद है मरल है नहीं काव इस गेह में अब इतनी ज्यादा थाजम Joshua नहीं मुझे और निक्टा के काव्ण का मरल रिए क्या करें बटर बना लिएगा चीज्ट बना लेंगा और याइंडिव हुआ च्जार्द ए grounds मेरे उससे ज्यादा मेरे खियाम से पृफिशिंपल और बी हैं आ की आपी जूफली जो हमारा है पर होगी सिस्के और उसने ग्रास जो हो मौव कर लिया और यह सारा का सारा ग्रास को कट कर दिया ओकी जी यहां पे चलते हैं जी शीफ फार्म पर और यह नाइंटि सैवंध थाजन ओंग और और पूरा एक लाग के तैंट चोड़के हैसान क्योंकि हमारे सर पर इतना तो चलें जी यहां पर शीप बाइक करूंगा ताके हमारे पास दो चलो कम कर लेता हूं तो फूदी होती रहेंगी ओके जी अब हमने गेम स्टार्ट करी थी एक लाक सम्थिंग पैसे थे हमारे पास और चार लाक पैंटिस हजार पे हमने पीक आज की गेंपले में कॉनमी टच की थी और अब हम वापस आ चुके हैं जी तो लाक स्टाइस हजार डालर पे जो के मगर्डे ख़ेएगे कि अभी हमने अद्म स्टा बार्या प्रिखेंगे चाहिए तो यहां पे हमते हम कर देए हम यहां यहां पर पार्क कर दिया है, again असमें फर्मॉला, यहां पर मैं वेहकल के सेक्शन में जाकर इसको कर दिता हो, रीसेट और यहां पर यह विंडरोवर पड़ा हुओ है, इसको यहां पर कनेक्ट करते है coraçãouning, और हैर थे, ठीक है, यहां पर यहलिपर की जाए जो जौबota क्रिएट करते हैं साइड ड़े सिसके इसको इस फिल्ड में जेब ले चलते हैं और पार्म के उपर इस तरफ को फेसिंग कर दे जूल यह स्टार्टो पी जूलब इसकी अभी यह तिपर ले चलते हैं जिद वापिस अपने वाप Diam Casey वाइंगे ओपर और होफुली तब तक जो है वो काम कर लिया होगा दूसरे हल पर ने और जो भी है उसमें यह टिपर अभी मुझे कोई स्यादा चाहिए नहीं तो इसको मैं यहां पर साइड पर पार्क कर देता हूं ठीक है और यह साइड पर पार्क हो चुक है सो अभी क्या करूंगा मैं के उपर हम लोग स्विच करते हैं यह हम लोडिंग वैगन के साथ किनेक्ट कर लेते हैं हो जा है यह रीट क्यों रखा है इन्होंने लोडिंग वैगन का अभी किस चीज़ से ब्लॉक हो गया भाई तो यह गाड़ी शाहिए इसके आगे जारी तो उससे ब्लॉक हो गया तो वैसे तो यह वाला विंड्रो वरान थोड़ा सा जीब सा लगा है मेरे को और अगेन दो मतलब के चकर इस यह लगाता है फिर जाके जाए वह एक रोपर ड्यूस होती है इससे तो थोड़ा सा जीब सा तो है हो जाब है यह एक्टिवेट किया हो गया इसलमें यू आई यह निए सब्सक्राइब तो थोड़ी सी चोटी कर रखे सो उसी सी मसल में साइल जिया भोनिकल रहें यह पर हम बाद में उटाना बड़ा प्राब्लम अपने आपको जो लगी तो यह अभी हम कुदी ले चलते हैं जब तक हम जाएंगे तब तक होफुली एक लाइन तो जो वो बनाई चुका होगा जो हैल पर हमने अभी विंडरोर के उपर लगा है यहां पर फरस्ट परस्पेक्टिव कर लेते हैं कभी कभी फरस्ट परस्ट में भी जो चला लेना चाहिए और यहां पर यहां पर यहोप के आगे सकता गाड़ी ना जाए एक दम से प्रकट ना जाए यह लोडिंग वाइग ना ट्रक्टर को थोड़ा सांस्टेबल कर जेती है गाइस और यहाफ टू बी केरफू अभी तक एक लाइन नहीं नहीं यार इस हैल पने क्या धक्कान आत्मी है यह अभी वह देख लेना के वह दूसरी रो लेके मलब पहली रो लेकी आ रहा होगा क्या सुस्ता है यार यह अभी कर क्या रहा है यह हां ठीक है इसी रो मैड कर रहे है चल बही चल जल्दी कर अभी देखना इसके नख्रेचा करना गईस इस हुआ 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 चले जी थैंक यू सर आप ने इतना ख्यार रखा अभी हम चलते हैं जी इसको पिक करने के खुश्च करते हैं यह शुरू में जो अभी यार यह पता नहीं क्या मसला है मैंने यूए इतनी भी चोटी नहीं कि यार के मार्लब मैं बटन प्रेस करूं और वह काम ही ना करूं क्योंकि हम हैं थोड़े से जल्दबाज और है थोड़ा सा स्कून पसंद आदमी और वह कोई काम यह वो मेरे ख्याल से करके ही नहीं राजी तो अभी इसका जो है वो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा मैं तो चलो वेट कर लेते हैं फिर भी इसका यह एक रो जो उसने बन आज़े हैं तो उसका वेट करते हैं है तो वैसे बढ़ा देखो कितना अधरा ट्राइबर रही है रही है तरह एब पंजाबी वर्ड लभ देखो कैसे मेरे लग कैना वो अंदा दूंद जो है वो ड्राइब कर रहे हैं के हैवी ड्राइबर जिसको आज कल हिंदी में लोग एक वर्ड बोलते हैं है वी ड्राइबर ओर राइट सेकेंड रो अभी यार क्या इसका भी अभी घंटा वेट करना पड़ेगा कि वह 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 कैसे एक बता हूं अभी आधि भर्वी गई इतनी जल्दी अभी रोक जाई रूप जाउ आभे हट यार है यह मतलब क्या है कि ना है वी ड्राइवर यार देखो वह मतलब कि आप बोलू है अभी मैं वो देखो वरलब उसने बिल्कुल लिटरली मेरे ट्राक्टर को पुछ कर रहा है चलो जी अभी जितना हो सकते हैं उतना उठा ही लेते हैं तो थोड़ा सा इसका जो भी आपे मजीद वेट कर लेते हैं यह थर्ड रो मेरे ख्याल से जनरेट कर रहा है और फॉर्थ भी बनाई ले शायद लेकिन मैंने इसको बनाने दूंगा क्योंकि वो बिल्कुल हाफ रो होगी तो उसका फायदा ही कोई नहीं तो भी इसका वेट कर लेते हैं थोड़ा सा बना दो रहा है अब मैं इसको ज्यादा डिस्टर्ब करने के मूड में नहीं हुई यह ना हो कि यह बाद में जो हो पूरी पूरी लाइन ही खराब हो जाए इसका फायदा कोई नहीं है तो लेट हीम टेक इस टाइम और हम लोग तब तक यह नजारा कर लेते हैं क्या बोलते हैं इसको फर्स परस्ट परस्पेक्टिव अभी यह क्या चीज लगी है यार बड़े रंग परंगे से यहां पर लगे हुए गेर से वाह अच्छा इंडीर है यार इस ट्रैक्टर का चला ची फाइनली और इसके बाद यह जो थोड़ा सा रह गया यह मैं इसको कंपलीट नहीं करने दूंगा यही बहुत है और बाकी यह पड़ा रहेगा नेक्स टाइम भी हमने यहां पर ग्राफ से मूव करना है और वो शीप को यह हमने देना है तो इट विल बी फाइन अगर यहां पर थोड़ा सा रह भी गया तो यह भी रोव अपनी कंपलीट कर ले तो हम यहां पर इस वाले हैल्पर को जोड़ डिसमिस कर देते हैं चलो बई खत्म तुम्हारी जॉब खत्म बहुत काम किया थैंक यू आपकी सर्विस को हमेशा याद रखा जाएगा लेकिन अब आप छुटी करो और अभी हम स्विच करते हैं जी ट्रैक्टर और यह जितना भी राज है इसको लेके चलते हैं जी हम अभी तक एक्टिवी है वाह यह थोड़ा सा कमाल का फीचर है इस केम का जो मुझे लगा है मलब एक टूल को एक्टिव छोड़ दो वापिस में बैठो तो एक्टिवी हो हुगा अलब यह नहीं कि आपको फिर से दोबारा से जोब उसको एक्टिव करना पड़ेगा यह तरन ओन करना पड़ेगा यह मुझे तो गाइस काफी अच्छा फीचर लगाए यह अभी यार यह नाव यह पूरी उठाई नाव पहले ही बर जाए उठा लिए उठा लिए बरी तो नहीं है फुल तो नहीं है वैसे जो अच्छी बात है वरना वो रो जो हम फिर आजा नहीं थी बट काफी तकरीबन 95 तक जो हो मेरे ख्याल से बर चुकी है अब यार यह बहुत ही अंस्टेबल कर रही है ट्रेक्टर को यह वाली लोडिंग वेगन इसका मैसी ले चल और यह कनोला श्राइब जो है वो जो भी प्लांटिट है इसको हर्विस्ट करूंगा जो कनोला प्लांट है वह तो डैफिनिटी एम मैं डिलिवर करूंगा और मिल के उपर साथ इसकी जो प्रेडिक्शन स्टार्ट हो जाएगी और यह जो सोय बीन है वह से फिर हम स्टोर कर लेंगे चले यह इस की कपैसिटी हो चुकिया यहां पर और अभी यस तो गैज यह मेरे ख्याल से अभी मैंने next harvesting करनी है तो मेरे ख्याल से यह अच्छा पॉइंट है गेम प्लेंड करने का वैसे भी आज मैंने अच्छा खासा लंबा बना है बाकी गेम प्लेइस के मकाबले में वीडियो पसंद आए तो आप लोग ने वीडियो को लाइक कर देना है निवे चैनल पर सब्सक्राइब कर देना मैं मिलता आप से अगली वीडियो में आपने बहुता क्या रखना बाई बाई